रुक तो मैं जाऊं जाने जा, मुझको है इनकार कहाँ, तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार।
तीखे नैन नक्श, गालों में पड़ते गड्ढे और दिलकश अदाओं वाली एक खूबसूरत अदाकारा,
कोई आंख मिला के देखे, कोई प्यार जता के देखे, दिल वालों लेके आई हूँ मैं अपनी नजर तक चाहते थे, तुम तो दिल पर छा गए।
जो 60 के दशक में कई हिंदी फिल्मों में नजर आईं और कई बड़े एक्टर्स के साथ अपनी हिट जोड़ी बनाई।
मैं सदके जाऊं मेरे सैया, तुम आए तो आई घटा बिजली कड़की,
कड़की किधर?
उनकी शराब आग भड़की।
वो हसीन और मासूम दिखती थी तो साथ ही अपनी सॉफ्ट बातों से सबका दिल जीत लेती थी।
कोई है जो आके रख दे निशाने पे जान, कोई है जो आके रख दे निशाने पे।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ वजहों से इन्हें अच्छी फिल्में मिलनी बंद हो गईं और गरीब परिवार में पैदा हुई इस अदाकारा को अपने परिवार का पेट पालने के लिए बी और सी ग्रेड फिल्मों में काम करना पड़ा।
तो क्या हम ये समझ लें कि मैदान जंग का सिपाही मैदान छोड़कर मंदिर में अपनी मंजिल ढूंढ रहा है?
बैठे हैं घेरा डाले ये जालिम दुनिया वाले, हमें देख जले।
क्या आपको पता है कि इस अदाकारा की जिंदगी बचपन से ही शापित रही और आखिरकार बदनसीबी, बदनामी और विवादों की भेंट चढ़ गई।
समाज ने ऊंच नीच की जो दीवारें चुनी हैं वो हमेशा कायम रहेंगी। आप हमेशा मिस्टर कैलाश चंद्र की पूज्य पत्नी ही रहेंगी और मैं हमेशा बाई संगीता बाई की बदनाम और रुसवा बेटी सलोनी। आप भी यही चाहती हैं लक्ष्मी देवी कि मैं जिस गंदी नाली में पैदा हुई हूँ उसी में मुझे जीना भी चाहिए और वही मरना भी।
और क्या आप यकीन करेंगे कि इस हीरोइन के पति ने ही एक अजीब शक के चलते इनको और बेटी को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया, जिसने पूरे बॉलीवुड को दहला कर रख दिया था।
तुझे मिली रोशनी, मुझको अंधेरा।
तो क्या थी वजह इस हत्याकांड की और क्यों इस अदाकारा की जिंदगी बेहद विवादित और दुखों तकलीफों से भरी रही? बताएंगे और भी बहुत कुछ, आप बने रहिए हमारे साथ।
प्यार मेरा रहे यूं ही जवां, मेरी उम्र की जब तक शाम ढले।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shweta Jaya और आप देख रहे हैं फिल्मी बातें। दोस्तों, आज जिस एक्ट्रेस की जिंदगी की दास्तान हम आपको सुनाने जा रहे हैं वो हैं sayeeda khan. 1960 के दशक में हिंदी सिनेमा में उनकी एंट्री हुई और फिर कई बेहतरीन फिल्मों में सईदा ने काम किया।
मेरे ख्वाबों में जितने रंग हैं तुमने बिखेरे।
लेकिन कौन जानता था कि इस खूबसूरत हीरोइन का अंत इतना दर्दनाक होगा कि सुनने वालों की रूह कांप उठेगी। आज भी अगर कोई सईदा की ट्रेजेडी भरी कहानी सुनता है तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं।
जीने वाला क्या जाने जो मरने में आराम है, दोपहर की गर्मी से तो अच्छी ठंडी शाम है।
दास्ताने गम ये रहा कि वो अपनी फिल्मों के लिए कम और दुख भरी विवादित जिंदगी के लिए ज्यादा जानी गईं और उनकी जिंदगी का अंत भी ऐसा हुआ कि आज तक किसी भी बॉलीवुड कलाकार का वैसा नहीं हुआ होगा।
तकदीर ने तो जान के धोखा दिया मुझको।
तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि कौन थी sayeeda khan, कैसी रही उनकी शुरुआती जिंदगी और कैसे उनका फिल्मों में आना हुआ था। sayeeda khan का जन्म 24 अक्टूबर 1949 को कोलकाता में एक मुस्लिम परिवार में हुआ था। उनकी मां का नाम था अनवर बेगम और वो भी एक कलाकार थीं। लेकिन सईदा के पिता के बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती। परिवार बहुत गरीबी में अपना गुजर बसर कर रहा था, इसलिए सईदा की पढ़ाई लिखाई भी ठीक से नहीं हो पाई। सईदा को बचपन से ही फिल्मों में काम करने का शौक था। वो हीरोइन बनने का सपना देखती रहती थीं। तभी एक फंक्शन के दौरान उनकी मुलाकात फिल्मों के मशहूर प्रोड्यूसर डायरेक्टर एच एस रावेल से हुई। उन्होंने sayeeda khan की मां से बात की तो वो तुरंत मान गईं। रवेल साहब ने सईदा को अपनी फिल्म कांच की गुड़िया में काम करने का मौका दिया। इस फिल्म के बनने में थोड़ी देरी हुई और इसी बीच सईदा की एक और फिल्म अपना हाथ जगन्नाथ 1960 में रिलीज हुई, जिसमें उनके साथ हीरो थे किशोर कुमार।
चले थे बसाने दो दिल एक दिन, जवां जवां नहीं।
इस फिल्म में दोनों की जोड़ी को खूब पसंद किया गया।
शुक्रिया दिलरुबा, राह पर तू आ गया।
साल 1961 में रिलीज हुई फिल्म कांच की गुड़िया भी पसंद की गई और इस तरह फिल्मों में sayeeda khan की शुरुआत अच्छी रही।
तुम्हारा प्यार मेरी जिंदगानी
इस फिल्म में उनके साथ मनोज कुमार नजर आए थे। दरअसल इसी फिल्म से मनोज कुमार को फिल्मों में ब्रेक मिला था।
हो तुम और रात जवां।
सईदा ने अपने करियर में राजकुमार, मनोज कुमार, किशोर कुमार, फिरोज खान, विश्वजीत जैसे कई सुपरस्टार संग काम किया और उनके काम को पसंद भी किया गया।
मर्द की होशियारी उसकी बेढंगी दाढ़ी में रहती है और औरत की उसकी बल खाती हुई जुल्फों में।
लेकिन अफसोस बाद में उन्हें अच्छी फिल्में मिलनी कम हो गईं। इसके पीछे वजह ये मानी गई कि उस दौर में बेहद खूबसूरत और अच्छी डांसर अभिनेत्रियों की एंट्री हिंदी सिनेमा में होने लगी थी और सईदा मासूम और चुलबुली जरूर दिखती थी, पर ना ही बहुत ज्यादा खूबसूरत थी और ना ही उन्हें क्लासिकल डांस का कोई अनुभव था।
हिंदुस्तानी औरत का वजूद एक मुजस्सम कुर्बानी है जो कभी बहन के रूप में, कभी बीवी के रूप में और कभी माँ के रूप में।
इसलिए फिर सईदा ने बी और सी ग्रेड फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया। इसके पीछे वजह थी सईदा की गरीबी। वो जो कुछ कमाती थी उसी से उनकी माँ और बहन का खर्च चलता था। फिर बिना काम के रहना भूखों मरने जैसा था। लेकिन कहते हैं कि फिल्मों में बहुत जल्द ठप्पा लग जाता है और फिर अच्छे रोल मिलने बंद हो जाते हैं। यही सईदा के साथ भी हुआ और वो डिप्रेशन में जाने लगी। सईदा को बाद में अच्छी फिल्में न मिलने की एक बड़ी वजह ये भी बताई गई कि इसका कारण उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि रही। दरअसल वो एक बदनाम मां की बेटी थी। अनवरी बेगम को लोग अच्छी नजरों से नहीं देखते थे और उनका अतीत भी बदनाम रहा था। खैर, इसका नुकसान बेटी सईदा को भी हुआ और उन्हें लोगों के ताने भी सुनने को मिले। सईदा की आखिरी फिल्म थी वासना, जो 1968 में रिलीज हुई थी। इसमें वो राजकुमार को रिझाने वाली चमेली बाई के साइड रोल में नजर आई थीं। इसी बीच उन्होंने हनीमून, मॉडर्न गर्ल, मैं शादी करने चला, चार दरवेश, सिंदबाद, अली बाबा और अलादीन, ये जिंदगी कितनी हसीन है और कन्यादान में अच्छे रोल किए थे, मगर 8 साल के करियर में महज 17-18 फिल्में ही उनके हिस्से में आई थीं। बताते हैं कि इसी बीच मशहूर प्रोड्यूसर डायरेक्टर ब्रज सदाना ने सईदा की काफी मदद की और फिर उन्हें शादी के लिए प्रपोज किया। ये वही ब्रज सदाना थे जिन्होंने 60 और 70 के दशक में दो भाई, ये रात फिर न आएगी, एक से बढ़कर एक, Victoria number 203, night in London, यकीन और प्रोफेसर प्यारेलाल जैसी हिट फिल्में बनाई थीं।
सईदा ने बहुत सोचा और फिर सदाना के सामने अपनी मजबूरी रखी कि उन्हीं की कमाई से सईदा के परिवार का खर्च चलता है, तो उनके लिए शादी करना इतना आसान नहीं है। बताया जाता है कि ब्रज सदाना ने सईदा को यकीन दिलाया कि वो उनके परिवार का ख्याल रखेंगे और कोई परेशानी नहीं होने देंगे। सईदा खुशी से झूम उठी और तुरंत शादी के लिए हाँ कर दी। शादी हो गई, सब कुछ अच्छा चल रहा था। सईदा ने अब फिल्मों में काम करना बंद कर दिया था और अपने परिवार की देखभाल में लग गई थी। सईदा और ब्रज के दो बच्चे हुए, बेटी नम्रता और बेटा कमल। सईदा जब भी किसी पार्टी या गैदरिंग में जाती थी तो सबसे कहती कि मेरे पति बहुत अच्छे हैं और मुझे बहुत प्यार करते हैं। लेकिन कुछ साल बाद एक ऐसी घटना घटी जिसने सईदा की जिंदगी की असली दास्तान सबके सामने लाकर रख दी। अतीत के पन्ने पलटे जाने लगे, फिर तो परत दर परत अजीबो गरीब कहानियां सामने आईं जिसने पूरे बॉलीवुड को चौंका कर रख दिया। चलिए अब आपको उस कहानी से रूबरू कराते हैं। 21 अक्टूबर 1990 को sayeeda khan के बेटे कमल का 20वां जन्मदिन था। उस दिन वो अपने दोस्तों के साथ अपने कमरे में पार्टी कर रहे थे। ये वो दिन था जब हर साल घर में जश्न का माहौल होता था। बेटे कमल को अचानक कमरे के बाहर अपने मम्मी पापा के लड़ने की आवाज सुनाई दी। उन्होंने दोस्तों से कहा कि रुको, मैं जरा इन्हें देख कर आता हूँ। वो बाहर आ ही रहे थे कि गोली चलने की आवाज आई। वो भागकर पहुंचे तो देखा कि शराब में धुत उनके पिता के हाथ में गन है और उनकी मां सईदा और बहन नम्रता दोनों खून में लथपथ पड़ी छटपटा रही हैं। उनके पिता ने पहले सईदा को गोली मारी थी, फिर मां को बचाने के लिए दौड़ी बेटी को भी मौत के घाट उतार दिया था। ये खौफनाक नजारा देख कमल के मुंह से चीख निकल गई। तभी पिता ने कमल को देखा और उन पर भी गोली चला दी, जो कमल के कान को छूती हुई निकली और वो वहीं बेहोश होकर गिर पड़े। तब तक कमल के दोस्त भी बाहर आ चुके थे, पर यह खतरनाक मंजर देख उनके भी होश उड़ गए। आनन फानन में उन्होंने सबको हॉस्पिटल पहुंचाया और पुलिस को फोन किया। कमल को कुछ घंटे बाद होश आया तो उन्होंने ये पूरी दास्तान सुनाई। उन्होंने बताया था कि जब मुझे होश आया तो पता चला मेरी दुनिया उजड़ चुकी थी। माँ और बहन दम तोड़ चुकी थीं और बाद में पापा ने भी खुद को शूट कर लिया था। कमल ने उस भयानक रात के बाद हमेशा के लिए अपना जन्मदिन मनाना छोड़ दिया और लंबे समय तक वो सदमे में रहे थे। बाद में बेटे कमल के बयान और परिवार वालों के हवाले से इस बात का खुलासा हुआ कि सईदा से उनके पति हमेशा बुरी तरह से लड़ाई किया करते थे और उनके ऊपर ऐसे इल्जाम लगाते जिसे सुनकर हर कोई हैरान हो जाता था।
इस बात की खबर घर वालों को भी थी और फिल्मी दुनिया के कुछ करीबियों को भी, पर सब खामोश रहे थे। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसी क्या वजह थी कि एक शख्स रातों रात हैवान बन गया और अपनी पत्नी और बच्चों को गोलियों से भून डाला। तो इसके पीछे जो वजह सामने आई वो हैरान कर देने वाली थी। दरअसल बृज सदाना हमेशा शक करते रहे कि सईदा की छोटी बहन शगुफ्ता वास्तव में बहन नहीं बल्कि उनकी नाजायज औलाद हैं। उन्हें बताया गया था कि शगुफ्ता को सईदा की मां अनवरी बेगम ने गोद लिया था, पर फिल्म इंडस्ट्री में भी सईदा और शगुफ्ता को लेकर तरह-तरह की बातें होती थीं। शगुफ्ता का चेहरा बहन सईदा से मिलता था और सईदा भी बहन का कुछ ज्यादा ही ख्याल रखती थी। बृज सदाना को इस बात पर शक होता था। इसी बात को लेकर उनका सईदा से अक्सर झगड़ा भी होता रहा था और आखिरकार ये इस हद तक बढ़ गया कि खून की नदियां बह गईं और एक परिवार तहस-नहस हो गया। तीन जानें चली गईं और चौथा हमेशा के लिए टूट गया। इस हादसे के करीब 11 साल बाद 2001 में बेटे कमल सदाना ने शादी की। बता दें कि इस हादसे के कुछ साल बाद कमल ने बॉलीवुड में एंट्री की। वो काजोल की पहली फिल्म बेखुदी के हीरो रहे।
खत मैंने तेरे नाम लिखा, हाले दिल तमाम लिखा।
इसके बाद उन्हें फिल्म रंग में देखा गया, जिसके गानों ने खूब धूम मचाया।
तुझे ना देखूं तो चैन मुझे आता नहीं है, एक तेरे सिवा कोई।
उन्हें चॉकलेटी हीरो कहा जाता था, मगर मां की तरह बदकिस्मती उनके पीछे भी पड़ी रही। बाली उमर को सलाम, रॉक डांसर, कर्कश आदि कई फिल्में एक के बाद एक फ्लॉप होती गईं। उन्होंने पिता ब्रिज की विक्टोरिया नंबर 203 का रीमेक भी बनाया, लेकिन वो भी चली नहीं। और इस तरह मां के ही जैसे बेहद कम समय में कमल ने भी फिल्मों से संन्यास ले लिया। मगर अभी कहानी खत्म नहीं हुई है। सईदा की हत्या के बाद उनकी छोटी बहन शगुफ्ता रफीक अकेली पड़ गईं। मां और भाई के लिए उन्हें पहले बार गर्ल बनना पड़ा, फिर जिस्म का सौदा भी करना पड़ा। मगर शगुफ्ता बहुत स्ट्रांग थी, इसीलिए जल्दी ही इस दलदल से निकल आईं। तकदीर ने भी साथ दिया। फिर महेश भट्ट ने उनको सपोर्ट किया, जिन्होंने उनकी लिखी कुछ कहानियां पढ़ी थीं। जिंदगी के कड़वे तजुर्बों को शगुफ्ता ने कलमबद्ध किया था, जिसे और तराशा और एक अच्छी राइटर बनकर उभरे। बता दें कि उनकी लिखी फिल्मों की कहानियां बेहद दमदार रही हैं, जिन्हें आपने भी जरूर पसंद किया होगा। फिल्म वो लम्हे, आवारापन, राज 2, राज 3, जिस्म 2, मर्डर 2, आशिकी, हमारी अधूरी कहानी, ये सारी स्टोरीज शगुफ्ता ने ही लिखी हैं और अब वो फिल्म इंडस्ट्री का जाना माना नाम है।
सईदा और उनकी बहन की क्या हकीकत थी हमें नहीं पता, पर उनकी दुख भरी जिंदगी और दर्दनाक अंत वाकई हैरान कर देते हैं। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे। आपको हमारा आज का यह एपिसोड कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। इसी तरह की कुछ और कहानियों को देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल Wo Purane Din को भी देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यूट्यूब के thanks button के जरिए आप हमारे काम को भी सपोर्ट कर सकते हैं। साथ ही अगर आप घूमने फिरने के शौकीन हैं तो हमारे दूसरे channel Shweta Jaya travel vlog की भी सैर जरूर करें। वहां आपको अलग-अलग जगहों, मोन्यूमेंट्स और रिलीजियस प्लेसेस के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। तो चलिए कुछ और नए किस्से कहानियों के साथ अगले एपिसोड में आपसे फिर होगी मुलाकात। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।